Hello guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों, IDBI बैंक के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप सभी को बताना चाहूँगा। देखो, यहाँ पर जो दो अलग-अलग रिक्रूटमेंट आए हुए हैं, एक आपका एग्जीक्यूटिव का है और दूसरा जो है वो आपका पीजीडीवीएफ का है। तो इसमें गाइस क्या है कि कोई भी एक पोस्ट के लिए आप अप्लाई करोगे, ठीक है, या तो आप एग्जीक्यूटिव करोगे या तो आप यहाँ पर करोगे। तो जो सर्विस बॉन्ड है, सर्विस बॉन्ड का मतलब होता है कि आप रिस्ट्रिक्टेड होंगे कि आपको इतने सालों की सर्विस जो है वो ऑफिसर में देनी ही देनी होगी। तो जो आपका बॉन्ड है वो केवल केवल पीजीडीवीएफ में ऑफिसर्स में अप्लाई होता है, एग्जीक्यूटिव में बॉन्ड का कोई भी प्रोविजन नहीं है। लेकिन गाइस रुक जाना, यहाँ पर जो आपके लॉसेस है ना वो काफ़ी ज़्यादा होंगे अगर आप इस पूरे रिक्रूटमेंट में इन्वॉल्व हो जाते हो, आप ज्वाइन कर लेते हो, उसके बाद आप इसको अगर छोड़ देते हो तो काफ़ी हैवी लॉसेस आपको देखने को मिलेंगे। वो कैसे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो, पहले मैं आपको थोड़ा सा प्रोविजन बता दूं। ये सर्विस बॉन्ड का यहाँ पर मेंशन ऑलरेडी कर रखा है कि तीन साल की ऑफिसर में आपको सर्विस देनी है। देखो लिखा है ना, all selected candidate at the time of registering for the course, ठीक है, जब आप कोर्स में रजिस्टर करोगे तो आपको एग्जीक्यूट करना होगा एक सर्विस बॉन्ड, ठीक है, और उस सर्विस बॉन्ड में मेंशन होगा कि कम से कम तीन साल की सेवाएं आपको बैंक को देनी ही देनी है। At the time of joining the bank service और shall have to pay an amount of rupees two lakh plus applicable taxes charges etcetera, ठीक है। देखो गाइस, यहाँ पर यही चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये लोग क्या कर रहे हैं, एक तो मोटी फी ले रहे हैं आपसे पीजीडीवीएफ के लिए। आप ये देख लो कितना हो जाता है, ये हो जाता है आपका थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ठीक है। अब इसमें जो जीएसटी एप्लीकेबल होता है, ठीक है, वो आपका नियर अबाउट आप मानकर चलो अगर अठारह परसेंट मानकर चल लो, ठीक है, वैसे तो यहाँ पर अठारह परसेंट ही आपका लगेगा, ठीक है, तो अठारह परसेंट के हिसाब से कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है, ये हो गया आपका नौ हज़ार और ये हो गया चौवन हज़ार, चौवन और नौ तिरसठ हज़ार रुपये, ठीक है, तो सिक्सटी थ्री थाउजेंड आपका जो ये टैक्सेस हो गया, ठीक है। इसके बाद आप ये देख लो कि जब आप छोड़ते हो तो दो लाख रुपए आपको तब भी देने होंगे, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये जो आपका लॉस है इस अमाउंट का, इस अमाउंट का, ये दोनों नियर अबाउट मुझे ऐसा लग रहा है कि लगभग छः लाख के आसपास का आपका पहुंच जाएगा। Six point one three lakh rupees आपके लॉस होते हैं अगर आप पीजीडीवीएफ में एडमिशन ले लेते हो और छोड़ देते हो। और जैसे क्या है कि किसी ने पहले साल ज्वाइन करा और उसका आगे फर्दर कहीं दूसरी जगह हो गया, ठीक है, तो अगर वो इन सब चीज़ों से चंगुल से मुक्ति चाह रहा है तो वहाँ पर उसको हैवी अमाउंट तो पे करना पड़ेगा। तो बहुत सोच समझ कर आपको यहाँ पर फॉर्म भरना है। ये साढ़े छः लाख का सवाल है। और जो आपका एग्जीक्यूटिव है उसके लिए कोई बॉन्ड नहीं है। मेरा वोट होगा कि आप एग्जीक्यूटिव में अप्लाई करो, हज़ार रुपये की फ़ीस है और जब तक करना है करो, बिंदास करो। ट्वेंटी नाइन थाउजेंड पहले साल है, फिर आपके थर्टी वन थाउजेंड है और फिर आपके थर्टी फोर थाउजेंड है, ठीक है। और एग्जाम पैटर्न आपने देख लिया होगा, दोनों के लिए कॉमन है।
ये जो ऑनलाइन टेस्ट है, लॉजिकल रीजनिंग, आपका इंग्लिश, क्वांट और जनरल अवेयरनेस, ठीक है, ये आपका सेक्शन होने वाला है। और गाइस एक चीज़ और बता दूं आपको, जो ये जीए वाला पोर्शन है ये पूरा का पूरा आपको current affairs funda की ओर से मिल जाएगा। अभी हमने एक ईयरली मेंबरशिप आपके लिए दी है, तो जिसमें क्या है कि जितने भी कंटेंट है वो सारे ए टू जेड आपको यहाँ पर मिल रहे हैं PDF फॉर्मेट में। तो पूरा जीए जो है वो आपका यहाँ पर कवर होगा। हर एक मंथ के बेस्ट 500 MCQs आपको मिलेंगे, प्लस डेली, मंथली, वीकली सारी फाइल्स मिलेंगी। और ये जो 12 मंथ का बैंकिंग फाइनेंस है ये गाइस सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हर एक मंथ की जो बैंकिंग की, फाइनेंस की, इकोनॉमिक की न्यूज जो है वो हम यहाँ पर कवर करते हैं। तो आप इसको जरूर ऑप्ट करें, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और जो current affairs funda mobile application है इसको आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है, तो आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। बाकी सारे लिंक जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, ठीक है। और मेरा ऐसा मानना है, देखो बॉन्ड बहुत सर्टेन जगह होते हैं जहां पर इस तरीके के कोर्सेज जो है इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, तो वहां पर बॉन्ड नियर अबाउट होते ही हैं, ठीक है। ये कॉन्ट्रैक्ट पर है तो एग्जीक्यूटिव में कोई ऐसा सीन है नहीं, और जो पीजीडीबीएफ है ये प्रॉपर बॉन्ड के साथ में आपका जाएगा, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली काफ़ी बड़ा, और आपने अगर धोखे से इसमें ईएमआई वगैरह करा ली तब तो गाइज आप सोच सकते हो ना कि कितना हैवी लॉसेस आपको पे करने पड़ते हैं, कि 3.5 लैक्स आपने ये दिए, प्लस आपने 0.63 के ये आपने अमाउंट वहाँ पर एज अ टैक्स डिपॉजिट कर दिया। इसके बाद आपने 2 लाख रुपए जो है वो आपने पे करा एज अ बॉन्ड ब्रेक करने का चार्ज। फिर अगर आपने टोटल लोन करा रखा होगा तो आपका इस पर इंटरेस्ट वगैरह भी जा रहा होगा, ठीक है। तो यार ये जो चीज़ें हैं ना ये थोड़ा सा पेनफुल रहेंगी, तो आप बहुत सोच समझकर इस कोर्स में एडमिशन लें। अगर हैं तो आप इसको आगे तक कंटिन्यू करें। देखो इसको किस केस में छोड़ा जा सकता है, इसको केवल एक केस में छोड़ा जा सकता है, जब आपका कहीं पर पब्लिक सेक्टर बैंक में एज अ पीओ में सिलेक्शन आपका हो जाए, तो यार वहाँ पर अल्टीमेटली 5-6 लाख रुपए का आप लॉस करके आप जा सकते हो, और जिसको आप 4-5 सालों में अपना रिकवर कर लोगे, ठीक है, अपनी सेविंग्स वेविंग्स करके आराम से, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो मैंने आप सभी को बता दी। अब चूज़ आपकी आपको करना है। वैसे एग्जीक्यूटिव का आप कर लो, ये ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, और एग्जीक्यूटिव का एग्जाम पैटर्न भी आप इजीली निकाल सकते हो। बाकी कट ऑफ वगैरह मैं आगे डिस्कस करूंगा। और ये जो जनरल अवेयरनेस है ये कंप्लीट एक प्लेस पर आपको सारी फाइल्स मिल जाएंगी, ज़्यादा भटकना आपको नहीं पड़ेगा। फटाफट वीडियो को लाइक कर दें और शेयर जरूर करें ताकि और लोगों तक भी ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। Thank you guys.